वारस होनी थाना के अंतरगत ग्राम आले जहरी की शास्की हायर सेकेंड इस्कूल में पदस्त एक सिक्षक ने एक छात्र को बेदम पिटाई कर दी जिसे उचित उपचार के लिए शास्की सिवलास्पताल में भरती क्या गया है प्राप्त जानकारी के नुसार शास्की हायर सेकेंड इस्कूल आले जहरी की कक्षा बारभी एगरिकल्चर का नियमित छात्र गुनेंद्र पिता मोतिलाल चौधरी उम्र 18 वश निवासी जाकपूर करेने वाला है जो प्रती दिन की तरह 17 जन्वरी को भी विद्ध देलाया आ शाम करीब चार पजे आक्रोश में उसने अकेले में अपने मित्र के साथ को चैचा के दरान को अप शब्द बोले दिये जिससे सुनकर सिक्चक सुनिल रंगारी ने छात्र गुनेश को स्टाफ रूब में बुलाया और आक्रोश में आग बवला होती हो उसके साथ मार पिट पूरे ग्राम में महुल गर्म हो गया जहां सेक्डों की संक्या में लोगों की भीड लग गई जिसे देखकर सिक्षक मोके से फरार हो गया जिस पर चात्र वह उसके अभीभावक सहीद सहपार्टी वारस से ने थाना पहुंचे और मामली के रिपोर्ट दर्श कराना की अप जूरल में मैंने धाल और मम स रहार जालए ने की स्टाप्रों में बुलाए इस पाररा से ने पर दूजरे लिए कि सोरी लोडिकते क्या थार जा पतरी सवस्त्रण लिए छिषटी के बात सानेरी जिपन são थकम बमद्माने पामा रहा पर कोई ने रोका निये क्या बीच में नो सर सब बैठके तमास देख रहे थे वहाँ आप कौन से स्कुल और कौन सी कक्छाम पढ़ते हैं साज किया यह से किन्डी स्कुला लिजे लिए कौन सी कक्छाम क्लास पहल थे क्या सब्जेक्ट है एक वी कल्च तो सिर्फ गाली देने लौनें को सर रंगार है इस चांडार ही ज़ता ऑख स्क्राम उंहां सब्सक्राएं सर स्टाप रूम में पड़ा था यह सर फिर तीन चार रहे सर और फिर उठा के लाए था फिर क्लासरूम में सर और फिर यहां पर लेकर आया है तो